हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE app.
कल जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों ने हिजबुल कमांडर आतंकी riyaz naikoo को ढेर कर दिया था। इसी पर जम्मू कश्मीर के आईजी विजय कुमार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। सीधे आपको लिए चलते हैं।
हाजी साहब, ये जो का मरना आपने कहा J&K का चीफ था, तो कितना इसमें हम कह सकते हैं पुलिस के लिए तो आप बता रहे बड़ी कामयाबी, मिलिटेंसी में डिक्लाइन हो सकता है, इतनी गिरावट भी आ सकती है। और साथ साथ में जो हमारा हंदवारा जिसको लास्ट ईयर मिलिटेंसी फ्री भी करार दिया गया था, अब्रप्टली इस तरह का इंसिडेंट हुआ जहाँ पे CO, sub inspector या और भी जवान जो वहाँ पे हुए थे मारे गए। तो ओवरऑल इसका आप किस तरह देख रहे हैं? नॉर्थ कश्मीर मिलिटेंसी फ्री होना, दोबारा एक्टिव होना, यहाँ से आप कह रहे हैं कि मिलिटेंसी चीफ मारा गया, डिक्लाइन आ सकता है या इसमें अभी उभार जो आपको कल वहाँ से स्टोन पेल्टिंग या बाकी चीज़ों की सूरत में देखने को मिला है?
To add to his question, are the militants trying to revive Handwara Kupwara belt?
देखिए, ऐसी बात नहीं, जैसे कि आप देखते हैं, हम सब जानते हैं कि लास्ट ईयर नॉर्थ कश्मीर में 35 मिलिटेंट मारे गए थे। इस बार टोटल अभी तक 9 मिलिटेंट्स मारे गए। ऐसा नहीं था कि लास्ट ईयर मिलिटेंसी वहाँ पर नहीं था और इस बार हो गया। इन्फिल्ट्रेशन हो रही है, वहाँ मिलिटेंट है। और पिछला जो दो इंसिडेंट हुआ है, जो पहला इंसिडेंट हुआ जिसमें कि हम सब जानते हैं कि हमारे कलीग्स, 5 कलीग्स शहीद हो गए, बहादुर कलीग्स। लेकिन उस इनकाउंटर में एक ऐसा मिलिटेंट मारा गया है जो छिप गया, आप लोग उसको हाईलाइट नहीं किए, सोशल मीडिया में उसमें कन्फ्यूजन फैला दिया गया ये लोकल हैदर है वारपुरा सोपुर का, जबकि वो पाकिस्तानी हैदर था, मूसा का राइट हैंड था। मूसा जो 2000 LET के कमांडर था, 2018 मारे गए तो उसको रिप्लेस किया था। और ये हैदर pakistan का है। ये बहुत लास्ट 3 ईयर से एक्टिव थे नॉर्थ कश्मीर में, ये रिक्रूटमेंट करा था और इसी भी पार्टी करते थे, LET का वहाँ बैकबोन था वहाँ पर, उस इनकाउंटर में मारा गया है। बाकी जो रिसेंटली जो हंदवारा में जो अटैक हुआ है उसको हम लोग आइडेंटिफाई कर लिए, वो लोकल LET के 2 कमांडर हैं वहाँ पर और हम लोग उसके पीछे लगे हैं। मैं आप लोग को एश्योरेंस देता हूँ कि बहुत जल्दी उसको हम लोग न्यूट्रलाइज कर लेंगे।
जी साहब, हंदवारा के उसी अटैक के बारे में ये भी आया था कि वहाँ पे अटैक के साथ साथ वेपन स्नैचिंग भी हुई थी और कुछ स्टील टिप बुलेट्स भी यूज हुए थे, इस बारे में क्या?
बिल्कुल, 2 वेपन स्नैचिंग करके भागे थे, कामयाब हो गए थे, उसमें आर्म फैंसी राउंड भी थे पाए गए। ये तो ऑलरेडी हम लोग शेयर कर चुके हैं आप लोगों से।
सर, TRF के बारे में क्या पता, नया एक मिलिटेंट आउटफिट TRF जो आया है वो?
देखिए, जैसा हम सब जानते हैं, TRF कोई नया चीज़ नहीं है। 5 अगस्त के बाद pakistan के जब वर्ल्ड प्रेशर पड़ा तो pakistan ने एक साजिश किया है कि नाम चेंज कर दें और ये दिखाएं कि ये TRF जो है ये लोकल मिलिटेंसी है, इसमें मेरा कोई हाथ नहीं है। जबकि TRF के जितने मिलिटेंट मारे गए हैं, जितने अरेस्ट हुए हैं, सब हमारे लिस्ट में लश्कर तैयबा की कैटेगरी में थे।
और अभी हाल फिलहाल में उसने अपना पैमाना को बढ़ा दिया था और उसमें HM के लोगों को भी कुछ लिया है. और हाल में जो लोअर मुंडा में इनकाउंटर हुआ था इसमें 2-3 मिलिटेंट मारे गए थे. उसमें काकपोरा का TRF का डिस्ट्रिक्ट कमांडर था आसिफ मारे गए, आप सब जानते हैं उनको. तो TRF में हम ये कह सकते हैं कि LET और HM दोनों के कैडर है, ज़्यादा LET के है. आप देखे होंगे कि हर एक कोई इंसिडेंट होता था तो TRF तुरंत क्लेम करता था और टेलीग्राम पर डालता था कि मैंने एक्शन किया, मैंने ये क्या किया. लेकिन कल की कार्रवाई के बाद आप कहीं देखे नहीं आए. क्यों नहीं आए? कि जिस चैनल से उन्होंने टेलीग्राम के थ्रू वो ऑपरेट करता था, हम लोगों ने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के हेल्प लेकर उसको बंद कराए हैं.
तो आपने सर इस वक्त का जवाब नहीं दिया जो riyaz naikoo की आपने बात की है।
तो पुलिस बहुत बड़ी कामयाबी बता रही है जिस तरीके से riyaz naikoo को मार गिराया गया है। इस पर क्या कहना है bipin rawat का? CDS है bipin rawat. एबीपी न्यूज संवाददाता विकास भदौरिया ने बातचीत की है, सुनिए आप।
जनरल साहब, ये कहा गया था सरकार की तरफ से टोटल पेशेंट जितने होंगे उसका कम से कम 10 टाइम्स बेड कैपेसिटी होनी चाहिए देश में, तब देश मान लीजिए आपके हेल्थ का इंफ्रास्ट्रक्चर उसके लिए ठीक है। कितनी बेड कैपेसिटी तीनों सेनाओं ने क्रिएट की है देश भर में अपने अपने एस्टेब्लिशमेंट में?
देखिए, हम सभी संस्थाओं के साथ मिलकर ये बेड कैपेसिटीज क्रिएट कर रहे हैं। कैबिनेट सेक्रेटरी ने एक शुरुआत में एक मीटिंग की थी जिसमें उन्होंने हमें कहा था कि आपकी ओर से हमें इतने बेड चाहिए होंगे, साथ में आप स्टेट गवर्नमेंट के साथ भी उनकी सहायता करते रहें और बेड कैपेसिटीज़ को बढ़ाते रहें। तो हमने इस वक्त तक सब कुछ मिलाकर तकरीबन 25,000 बेड कैपेसिटीज़ क्रिएट कर दी हैं। कुछ फैसिलिटीज़ इनमें से इस्तेमाल में भी लाई गई हैं, कुछ फैसिलिटीज़ हमने अपने जवानों के लिए भी रखी हैं क्योंकि हमारे कुछ जवान भी इससे संक्रमित हुए हैं, लेकिन हमारे जवान बहुत कम है, इसलिए हमारे पास इस वक्त भी ये फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं। अभी जो विदेश से इवैक्यूएशन होंगे, इन इवैक्यूज़ को भी हम कुछ मदद करेंगे और कुछ हमारी फैसिलिटीज़ उनके आइसोलेशन के लिए भी इस्तेमाल में लाई जाएंगी।
हमने देखा कि कश्मीर में आतंकवाद काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है और लॉकडाउन के दौरान ये आतंकवाद काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है, आतंकी हरकतें बढ़ रही हैं। क्या वजह है? लॉकडाउन में तो सब कुछ लॉक्ड है, ये अनलॉक कैसे हो गए टेररिस्ट?
देखिए, आप किसी के ऊपर लॉकडाउन की जो कार्रवाई है वो एक इंडिविजुअल को करनी है। जैसे मैंने कहा, इसमें आपको धैर्य और अनुशासन की ज़रूरत है और यही दो चीज़ें हैं जो कि टेररिस्ट में नहीं है। अनुशासन तो उनमें बिल्कुल भी नहीं है और धैर्य उनमें दिखता नहीं है। तो इसलिए लॉकडाउन की कार्रवाई अगर कोई तोड़ना चाहे तो तोड़ सकता है। यही है कि पुलिस उनको काबू में कर रही है, लेकिन लुक छुप कर कहीं अपनी कार्रवाई करना, मिलना, आप मेडिकल के नाम पे बाहर निकल आए, ये बोले कि मेरे को बहुत ज़रूरी काम है उसमें जाना है, तो उसमें भी टेररिज्म की एक्टिविटी हो सकती है। लेकिन सेना जो है पूरी तरह से इसके लिए तैयार है और एंटी टेररिज्म और इसके खिलाफ हमारी कार्रवाई लगातार जारी रहेगी।
हमने देखा जनरल साहब, पिछले कुछ दिनों में भारत सरकार से दुनिया के तमाम देशों ने मदद मांगी, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन मांगी, पैरासीटामोल मांगी। तो वायरस के खिलाफ भारत सरकार पूरी दुनिया में मदद कर रही है, लेकिन हमारा पड़ोसी मुल्क pakistan वो टेरर वायरस फैला रहा है और कश्मीर को खासतौर पर टारगेट कर रहा है। तो इस वायरस को कैसे काबू करेंगे सर? इसका वैक्सीन कब आएगा?
धीरे धीरे करके आएगा। ये कह देना कि ये सारी कार्रवाई ओवरनाइट हो जाएगी। आप देखिए, इस वक्त अगर सेना को सफलता मिल रही है, सेना के साथ जो अन्य फोर्सेस हैं उन सबको अगर सफलता मिल रही है तो ये इसी कारण से मिल रही है कि धीरे धीरे कश्मीर की जो जनता है, वहाँ की जो आवाम है, उसको समझ में आने लगा है कि इस वायलेंस से, इस टेररिज्म से उन्हें फ़ायदा नहीं होगा। 370 और 35A हटाए जाने के बाद स्थिति में काफ़ी सुधार हुआ है और अगर इस तरह से वहाँ के नागरिकों का, वहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन को, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस को अगर इस तरह का सहयोग मिलता रहा तो हमें लगता है कि हम टेररिज्म पर काबू पा सकते हैं। लेकिन ये कह देना कि ओवरनाइट हम इस पर काबू पा लेंगे, ये नहीं होगा, क्योंकि सीमा की पार से लगातार कोशिश रहेगी कि इसको उजागर करके रखें, इसको प्रोत्साहन देते रहें, इसको बढ़ाते रहें। लेकिन ये जब देशवासी हमारे समझ जाएंगे, कश्मीरवासी समझ जाएंगे कि pakistan उनके साथ नहीं है, उसका मकसद है सिर्फ दहशत फैलाना, तब शायद इसमें हम सफलता प्राप्त कर सकेंगे।
जनरल साहब, ये कहा जा रहा था कि 370 धारा 370 हटने के बाद अलगाववादियों की कमर टूट गई है। अब उनके ऊपर वो तमाम कानून लागू होने लगे हैं, चाहे वो भ्रष्टाचार निरोधक हों या दूसरे कानून हो जो पहले धारा 370 की वजह से लागू नहीं होते थे। तो जो आमद थी पैसे की, जो उनके पास रीच थी, वो खत्म हुई है। लेकिन उसके बावजूद हम देखते हैं कि तमाम अलगाववादी संगठन जो है वो लोगों को बहकाते रहते हैं। तो इनको अब ये फंडिंग ला कहाँ से रहे हैं?
देखिए, फंड लाने के तो कई जरिए होते हैं। उनमें सबसे पहला है फेक करेंसी। फेक करेंसी को एक आम नागरिक पहचानने में उसे मुश्किलात आती है। उसके हाथ में जब वो फेक करेंसी आ जाती है, उसको वो इस्तेमाल में ले आता है, तो हो सकता है कुछ फेक करेंसी फैल रही है हमारे देश में। इसके अलावा ड्रग्स जो है उसको इस्तेमाल किया जाता है। ड्रग्स को लाना बहुत आसान है क्योंकि इसकी जानकारी बहुत कम लोग को होती है और ये किसी छोटे छोटे पैकेट्स में लाई जा सकती है। ड्रोन्स का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। तो ड्रग्स के जरिए उसको दोबारा से पैसे में कन्वर्ट कर देना, और जिस तरह से ड्रग्स की कार्रवाई हमारे देश में फैल रही है, हमारे नौजवान, हमारे बच्चे खास करके अर्बन सेंटर्स में ड्रग्स के आदी हो रहे हैं, इसके जरिए आतंकवाद को बढ़ावा मिल रहा है। इसलिए सबसे पहले हमको फाइनेंशियल कंट्रोल अगर करना है, किस तरह से आतंक की जड़ पर काबू करना है, तो हमें ड्रग्स पर भी कंट्रोल करना होगा। हमारे नौजवानों को खुद समझना चाहिए कि जो वो ड्रग्स हासिल करते हैं, ड्रग्स का इस्तेमाल करते हैं, इसका डायरेक्ट बेनिफिट जो है वो काफ़ी हद तक टेररिज्म को जाता है।
तो आतंकियों पर कैसे नकेल कसा जा रहा है, विस्तार से CDS Bipin Rawat ने इस बारे में जानकारी दी।